करेंगे हैं आज के इस लेक्चर पे सर्वें कर लेक्चर नंबर थी पे हम बात करने वाले हैं स्रांग स्केल एंड एक्टेंड इसकल के बारे में दैन उसके बाद हम इन दोनों टॉपिक पे कुछ नियुट्य करेंगे ठीक है एड लेक्चर करने से पहले अगर चैनल पर नए तो चैनल को जबाद करने वाले हैं सरंग के pengeng के बबारे में कि स्केल के बारे में ओके तो पहले यह समझ लेते हैं देखो यह एक मैप है ओके यह मैप है मान लेते हैं कि इस मैप का can be original area क्या है 100 cm square इसका ORIZINAL. और यह 1-0 साल बाद औके दस साल बाद अगर इसी स्केल इसी मैप अगर देखेंगे तो इसमें कूछ भी हो सकता है कई सारे फैक्टरस है कि यह चेंज होका instead पहुंत T 2-2 10 साल बाद after 10 years 10 years क्या हुआ कि यह map सिकूर के थुरा सा छोटा हो गया ठीक है 99 cm2 हो गया मतलब अभी था कितना अभी है कितना 100 cm2 दस साल बाद कितना हो जाएगा 99 cm2 ठीक है तो यह सिकूर गया थुरा सा छोटा हो गया इसका एरिया जो है तो अगर इसको हम इंजिनियरिंग के तर्म में कहेंगे तो यह हो चुका है क्या श्रांक ओके यह सिकूर चुका है अगर यही मैप छोटा ना होके थुरा सा बड़ा ह ह जाहे मतलब अभी तो हन्देट सेंटीमेट सेंट JAKE कर है क्या हो गया अभी हंडिड वन पोइन वान सेंट्म टैस कार हो घख है मानलो तो यह साल बाद किया ranking यह फंक है ऑगक हूँ अगर 10 साल बाद हम इस map को लेके calculation करें किसी भी line का link निकाले या फिर किसी भी plot का area निकालेंगे तो क्या आएगा calculation में आएगा error ओके अगर इस map को भी ले तो भी आएगा क्या error ओके लेकिन हम engineers हमें चाहिए perfect measurement okay perfect measurement तो हम इसके लिए क्या यूज करेंगे अगर हम स्रांग मैप को लेके measurement करेंगे तो हमें यूज करना है क्या स्रांग की स्केल ओके हमें यूज करना है क्या स्रांग की स्केल अगर हम इस map को लेके यूज करें इस मैप को लेके हम मेजरमेंट निकालेंगे तो हमें यूज करना क्या है हमें यूज करना है extended scale बात समझ में आई अगर हम इस मैप को लेके क्योंकि यह स्रांग हो चुका है original तो यह है हमारा यह स्रांग हो चुका है 99 cm2 में अगर इसके सारे हम कोई भी मेजरमेंट निकालते हैं तो उसमें आएगा क्या error लेकिन हमें accurate परके इस मैप को यूज करेंगे तो हमें क्या यूज करना है extended scale ओके चलो अभी मान लेते हैं मानों कि इसमें कोई line ओके चलो यह मैं ओल्ड लाइन लिखना हो ठीक है ओल्ड लाइन का मेजर्मेंट क्या था मान लीजे 10 cm था ठीक है अभी ही आप स्रांग लेंक कितना हुआ स्रांग होने के बाद लेंक कितना हुआ चलो है पी नगल धिव्द्र हो चुका है तो हम निकाल लेंगे अभी श्रांग फेक्टर मेप का shrunk factor okay shrunk factor shrunk factor मतलब क्या है shrunk factor मतलब shrunk length अपन original length okay अपन original length ठीक है ओके तो इस map के लिए हमारा shrunk factor कितना होगा sf कितना होगा बोलो sf होगा 9 by 10.9 तो 9 by 10.9 इसका कोई unit नहीं है क्योंकि यह similar क्या similar quantity के एक ratio है इसलिए इसका unit नहीं है तो strong factor इसका क्या हो गया है अभी strong factor से हम निकाल लेंगे क्या है strong scale okay strong factor पहले तो हमें निकालना है क्या strong factor पहले क्या था original क्या था एंड उसके बाद strong होने के बाद क्या हुआ पहले यह लेके हम निकाल सकते है strong factor strong factor को use करके हम निकालेंगे क्या strong skill तो strong skill देखो strong skill कैसे निकालते है strong skill is equal to क्या है strong factor okay multiplied by original skill okay तो इससे क्या हम निकाल सकते है strong skill निकाल सकते है किसके सहारे strong factor के सहारे okay तो strong factor strong skill strong skill का हम निकालेंगे क्या RF ठीक है तो हमें क्या मिल जाएगा एसे फिंटू original skill का आरे एफ ओके ठीक है ना ऐसे हमें क्या मिल जाएगा strong skill का RF okay strong skill का आरे physical to strong factor इन्टू original skill का आरे एफ ओके तो यह formula आपको याद रखना है पहले तो आप याद रखेंगे यह formula ठीक है strong factor निकालने का formula एन उसके बाद strong skill निकालने का formula ठीक है यह दोनों formula आप लिख लिए क्योंकि इसी से हम क्या करेंगे numerical problem को solve करेंगे चलो यह तो बात था strong skill की अब अगर बात करेंगे extended skill की बारे में तो क्या आएगा देखो extended scale के बारे में क्या आएगा कैसे निकालेंगे हम एक्स्टेंड डेड ओके एक्स्टेंड इसकेल तो सबसे पहले देखो यहां पर यह एक्स्टेंड हो चुका है ठीक है इसमें क्या length area सब कुछ इंग्रेज होगा न एक्स्टेंड होगा तो ओल्डी ओल्ड क्या था मानले जो ओल्ड था 9 cm ओके अभी हो चुगा क्या अभी हो चुगा 10 cm ओके ओके तो यह स्रांक नहीं यह हो जाएगा क्या extended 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 ओके तो extended factor निकालो बिल्कुल एकदम सेम तरह extended factor मैं लिखने राओं यहाँ पर देख एक्स अने फिक्टर का फॉर्मुला क्या होगा extended link extended link ओके आपन क्या original link ओके तो इसमें क्या हुआ है कुछ इस तरह से होगा ओके तो यह होगा extended factor चलो अभी extended scale को निकालते हैं extended scale का रेफ हम आरेफ निकालेंगे ओल्वेज इसकेल का क्या निकालेंगे आरेफ निकालेंगे तो यह यहाँ पर क्या होगा extended factor multiplied by क्या होगा original scale का आरेफ इसकेल का आरेफ ओके तो यह दोनों formula आप याद रखेंगे यह दोनों formula आप याद रखेंगे पहले क्या strong factor के लिए strong skill and strong factor का जो है formula वो याद रखेंगे and extended scale का extended factor okay and extended scale का यह दोनों formula आपको याद रखना है ओके चाहे तो आप तो से हम कहते थे क्या extended oh sorry extend this उसे कहते हम least count okay तो चलो आज शुरू करते है आज का numerical first numerical problem दो किस्किन पर आ रहा है a map has a shrunk and 10 cm line become 9.4 cm only if original scale of map was one centimeter is equal to 25 meter then hmm then kya puchah gaya है पहले तो ये पूचा गया है कि find the length of line if the major length on map is 8.2 cm other shrunk is shrunk map me measured length kya 8.2 cm to original length kya hooga ये पूचा कया है and they go and doosra kya pucha गया है calculate area plot if measured area of map is 235 235.4 cm square अब देखो area पूचा गया है तो आज हम यहाँ पे इस numerical को करने के लिए क्या करना है पहले तो linear scale का यूज करना है देन उसके बाद area निकालना है तो area निकालने के लिए हमने क्या सीखा था कि linear scale को linear scale को area scale में convert करना है देखो question में क्या सिर्फ और सिर्फ linear scale दिया गया है one centimeter is equal to 25 okay तो चलो अभी देखो पहले तो problem one okay problem one तो problem one में क्या है original scale क्या है कि ओके ओर इजिनल स्केल है वान सेंटिमेटर पॉन है 25 मीटर ही यह ना तो इसका आरेफ निकालो आरेफ निकालो आरेफ क्या होगा ओरीजनल स्केल का आरेफ क्या होगा कि 1 25 मीटर को सेंटिमेटर में कनवर्ट करो तो आजागा क्या दो जी रो ओके तो यह हो गया original scale का आरेफ अभी हमें निकालना क्या है स्रॉंग फैक्टर अच्छा मैं फूल ही लिख रहा हूं हब्रने कि escuch सन्क पर निंगर स्रवक्टर में क्या है अपन क्या औरजिनल लेंग्थ तो ऐ Bijक यो सिंटेंटीमीटर विकाम नाइन पॉइन फूर को तो лес रस्क लेंग एंडिवलेंग्व्र है तब मैं हो जाएगा जिरोपॉइंटान नाइन फौरो हो जाएगा आपका स्रांक फैक्टर, ओके, चलो, अभी देखो, अभी हम क्या निकाल लेंगे, स्रांक स्केल, हम निकाल लेंगे, स्रांक स्केल, क्योंकि हम स्रांक हुए मैप को यूज कर रहे हैं, स्रांक हो चुका है, ऐसे मैप को हम यूज कर रहे हैं, मेजर्मेंट के लिए, तो हमें स्रांग इसके ल निकालना जरूरी है तो इसलिए हम इसके लिहां पर निकाल रहे है तो स्रांग के स्केल कि निकालने किया था Akbre The original rq तो is जिया है 0.94 in original इसकेल का आर्ष क्या हिए 1 आपन 255 ओके तो यहां पर हम क्या निकाल नहीं तो आरेफ कि फॉर्म में रखो इसे कि 2500 आपन 0.94 तो कुछ इस तरह से मैं इसे लिख रहा हूं क्योंकि हमें आरेफ में करना है तो यह क्या बन जाएगा हमारा वान आपन क्या बन जाएगा स्कालकुलेशन करने के बाद हमें जो मिल जाएगा 2659.57 2659.57 ओके तो हम यह भी कह सकते हैं इसको आठ इसका और इसका और फ निकाल चुके अब हम यह कह सकते हैं सेंटिमेटर क्या होगा Carnival सेंटिमेटर इन क्या होगाि सकेल के कि वान सेंटिमेटर एगल टुद्टु शिक्स्क्सographers, इसको में मिलिखनी, ई हटू जेए अपनव तो यह हो जाएगा हमारा क्या स्रैंख ट्राइयो már क्य चक्छा ऑभी देख को अभी हम् में चले जाते हैं प्रोब्लम में क्या है पहला किया पुछा गया है लेंग्ध निकलना पूचा गया है पहला को सिंक यह था find the length of line if the measured length on map is 8.2 ते गहार मेजर लेंग्ध क्या है में लेंग्ध यह 8.2 सेंटिमीटर ओके तो अब क्या होगा कि लेंग्थ क्या निकलेगा कि फिल्स लेंग्थ क्या निकलेगा तो स्ट्रांग के साथ इसको मुल्टिप्लाइब कर दो अगर मुल्टिप्लाइब करने के बाद क्या मिलेगा आपको मुल्टिप्लाइब करने के बाद करना खुद से तो लगभख 21 218 मीटर के पास आएगा ओके पॉइंट सम्थिंग है कुछ इधर इसलिए मैं इसको इसके बाद भी कुछ है तो यह हो जाएगा हमारा फिल लेंग्थ तो नमबर वान जो पूछा गया था वो हो गया हमारा अभी क्या देखो नेक्स्ट क्या पू पुछा क्या है ゃा क्याल कोलिट एरिया और व्लॉट अभी प्लॉट एका प्लॉट एक ब्लॉट अग्या निकालना इत्व मेजर प्लॉट कहल हो हो एन तेफॉट फाह। 4 cm तो हमारे पास क्या है हमारे पास है linear skill linear shrunk skill है हमारे पास ओके linear shrunk skill है जो था हमारा क्या 1 cm is equal to 26.5957 meter ठीक है यह linear shrunk scale का value था हमारे पास तो हमें क्या निकालना है एरिया निकालना है इसलिए क्या हमें पता था कि हमें linear scale को area scale में convert करना है जिसके लिए हम क्या करेंगे एरिया इस रहांग इसकिल कि 1 cm square is equal to is close square कर तो 26.5957 इसका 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 आएगा क्या मीटर इसका है तो इसका इसक्यार करने से क्या होगा वैलू कितना आएगा बोलो वैलू मैं वैलू को लिख नहीं रहा हूं ओक है चलो अब फील इरिया निकालते हैं जो की पुछा गया है फिल इरिया क्या है 235 235 235.4 cm कर तो यह हैं यह हमरे मेजर्ड इरिया इसको अगर हम स्केल के साथ कर देंगे तो मिल जाएगा क्या फिल इरिया तो देखो वांट इसको इस इस इसको कर दो इसको करने के बाद क्या आएगा हमारे पास कि इसको अगर कैलकुलेशन करें तो कैलकुलेशन कुछ इस तरह से आएगा 165 51901 ओके नायिजरी ओन पोइंट फोट्टूं मीटर स्क और यह आप खुद से क्लेशन कर लीजिए गा क्यल्कुलेशन अगर आपके पास है तो यह आप खुद से क्यल्कुलेशन कर लेजिए ठीक है लगबग इसके पास आएगा आपका है एंस तो यह ए वह अदुन पार्थ हमारे नंबर वान जो पुछा गया था यह रहा एंड नंबर तो यह रहा हमने क्या किया पहले तोушка स्वार्ट रॉड use पे लाके हमने क्या निकाला strong factor'd and strong factor के साथ साध और alayनलRF multiply कर दिया multiply करने के बाद हमें मिल गया क्या strong का RF Okay तो यह हो गया strong इसके आपका मिल गया and then उसके बाद हमने यह calculation किए then उसके बाद ab addiction with ekसे हमने निकाला तो चले जाते हमें next question कि वर देखू next question क्या कहा गया है स्क्रीन पर दिखरा हुआ एन एरिया ओफ फिल इस टू फिप्टी सेंटिमेटर इसकर ठीक है 250 सेंटिमेटर इसकर फ्रॉम ए साफ स्रॉंक मैप है विंग स्रॉंक फेक्टर ऑफ 0.9 कैल्कुलेट दा ओरिजिनल एरिया इन मिटर स्क्राइब फिल्ड इव दा स्क्राइब क्या है लीनियर है ओके ठीक है एन उसके बाद क्या दिया गया है मेजर्ड एडिया स्रॉंक स्केल का ओ स्रॉंक मैप का मेजर डिया दिया गया है एंड फ्रॉंक फैक्टर दिया गया है तो इससे हम क्या निकालेंगे देखो यह काफी आसान सा सवाल है काफी आस इसके था हमारा one centimeter is equal to 50 meters okay original scale क्या था one centimeter is equal to 50 meter okay अभी strong factor क्या है strong factor दिया गया है 0.9 strong factor क्या है 0.9 okay तो अभी यहां से हम क्या निकाल सकते है strong scale निकाल सकते हैं तो strong scale निकालो तो पता चल चुका है कैसे निकालेंगे आप strong scale का RF कैसे 0.9 into one by 50 into 100 करने से ऐसा आ जाएगा एंड जिरो पॉइंट 9 तो कैसा आएगा आपका कुछ इस तरह से आएगा 55 पॉइंट सुरी अगर इसको मीटर पे ही रखे देगे तो क्या आएगा 55 56 कुछ इस तरह से आएगा आपका strong scale का रहे है तो strong scale कैसा होगा इसकेल क्या होगा strong scale क्या निकलेगा one centimeter is equal to 55.56 meter ओके तो देखो अभी क्या पूछा गया है एन एरिया अफिल्ट तो एरिया निकालना है तो एरिया के लिए इससे कंवर्ट कर दो एरिया इसकेल पे श्रांक एरिया इसकेल ओके वान सेंटिमेटर इसकेल इसकेल क्या होगा 55.56 का स्केल जो क्या आएगा स्केल मीटर स्केल पे ओके ठीक है न एक दम आपको समझ में आ रहा है अगर नहीं समझ में आ तो कमेंट कीजिगा ठीक है ओके देखो यह हो गया श्रांक एरिया इसकेल तो इससे आम में एरिया निकालना क्या वान सेंटिमेटर इसकल डू कितना है एतना है तो 250.5 और 250.4 से सब्सक्राइब करने से क्या आपको आएगा क्या मिलेगा एंसर कुछ इस तरह से निकलेगा 771727.5 मीटर सक्राइब कुछ इस तरह से निकलेगा इसका एंसर ओके तो यह हो गया ओरिजिनल फिल्ड एरिया ओके बात समझ में आए कैसे हमने किया पहले तो ओरिजिनल इसकल दिया गया था पुछ एंड उसके बाद स्रांक फैक्टर यह भी दिया गया था क्वेस्टिन प वं किन पर लगा चैने कर लांत अ प्रिजिकन शोरटा के लिए नो तरफ इसकर करना होता है तो इसको एडान उसके बाद आधने अरिजिनल एडिया कैसे निकाला स्ट्रांक यह उडिया स corazón galaxy उन्रफर तो कुछ इस तरह से होगा एप के लिए 3 क्या है यह फ्यक्तर जो है ठीक है ट्राँ फ्यक्तर वाम से बहुता है देख्या बाकि similar process में जाएगा extended scale का बार चलो अभी example number अभी problem number three देख लेते है problem number three में क्या कहा गया है देखो question skin पे सो रहा है okay तब तक मैं इसको erase कर दो part 3 okay problem number 3 problem number 3 10 division of bernier skill is equal to 11 division of main skill of each one 0.1 millimeter millimeter what is the least count of the one year skill okay so you happy kya puchaga had 10 division of bernier skill is equal to 11 division of main skill of each two in a n is equal to how many kya pata hai list count is equal to is by n a patanam only a nika la tha is Kya gejo class water survey ka so humne wa hapa Kya list can ding kala kuch is Tala se S by N okay to S kata division of main skill and number of division नमबर ओफ डिविशन और यहां पर क्या था डिविशन ओफ मेन स्किल ओके तुछ यहां पर देखो मेन स्किल क्वेस्टिन में देखो मेन स्किल का वन डिविशन कितना है वन डिविशन है कि क्या 0.1 s is equal to 0.1 mm okay and n क्या दिया गया है n दिया गया है आपका 10 okay तो लिस्ट काउंड क्या होगा लिस्ट काउंड एक्दम सिंपल s yn 0.1 आपन दस तो 0.01 mm तो इस स्केल का देख है इस वर्नियर स्केल का लिस्ट काउंड क्या होगा 0.01 mm okay तो यह है आपका एंसर okay चलो अब नेक्स्ट कुस्टिन में चले आए नेक्स वस्टिन में देखो problem number four calculate the length of one division of vernier scale calculate the length of one division of the vernier scale if least count of the scale is 0.02 mm and the least count of the main scale is 1 mm okay ठीक है तो यहाँ पे देखो पूछा गया है कि वर्नियर स्केल का one division मतलब कितना ठीक है अच्छा अब एक और फॉर्मूला हमने डेराइब किया था क्या problem number four हमने क्या देख अगर मान लेते हैं कि V is equal to division of vernier scale one division ठीक है कुछ इस तरह से था पहले class में हमने देखा था ओके and s division of main scale division of main scale हो गया ठीक है तो इन दोनों को use करके हमने कैसे निकाला था अपना कैसे निकाला था अपना list count बोलो list count कैसे निकाला था list count delta is equal to जो की ज्यादा है उससे माइनस कर दो एस माइनस वी तो कुछ इस तरह से निकाला था हमने list count अभी देखो यहां पर concept value डिया गया है ओके question में देखो list count of the skill list count मतलब d दिया गया है 0.02 अभी देखो और दूसरा दिया गया है list count of main scale मतलब one division zero point ओ सुरी यह किया है one होगा only one होगा है एंड वी हमें पूछा गया है एंड वी हमें पूछा गया है एस मतलब one division of one division of main scale ही है क्या list count of the main scale देखो यह अगर scale है तेगे यह अगर scale है कुछ इस तरह से division है तो यह scale minimum कितना accurate measurement कर सकता है one division ही करेगा ना one division ही करेगा यह अगर main scale है अगर यह हरे division आपको वान है one millimeter है तो यह one two three four five six seven eight nine ten okay कुछ इस तरह से आएगा ओके तो इस scale के सहारी हम minimum क्या measure कर सकते है one mm ठीक है one mm तो इस मेने scale का list count क्या हो जाए का one mm इसलिए मैंने one division of main scale is equal to list count of the main scale मैंने यहाँ पे माना तो s is equal to one हमें इसलिए मिल गया एंड वी का वेलू हमें निकालना है तो वी का वेलू कैसे निकालो अभी यह काफी सिंपल है one minus 0.02 तो क्या होगा 0.08 कुछ इस तरह से आएगा न है 0.08 mm तो list count of one year scale आपका कितना आएगा बोलो list count of one year scale आपका आएगा 0.08 mm ओके पता चला यहाँ पे confused मत हो ना क्योंकि one division of main scale ही होता है main scale का list count मतलब one division से नीचे तो measurement नहीं कर सकता ना इसी लिए तो हम यूज करते हैं secondary scale ठीक है इसी लिए हम यूज करते हैं अगर one millimeter से छोटा हो रहा है हमारा measurement ठीक है तो क्या है हम तब यूज करते हैं one year scale accurate measurement के लिए ओके चलो तो यह था problem number four का example ऐसे कुछ example और भी है ठीक है आप अगर खुद से practice करेंगे तो यह चीजे जो है scale का जो numerical problems है यह काफी आसान है आप अगर एक बार समझ लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आने वाला है आगे ओके ठीक है तो चलो आज का जो class है यही पर हम कतम कर रहे हैं and next class में हम discuss करेंगी chain serving को लेके okay तो चलो फिर से मिलते हैं वही class पे and thank you very much